Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आप लोगों का आज सामाजिक अध्ययन में भूगोल का टेस्ट है, ज्योग्राफी का Class सिक्स का, जिसमें संपूर्ण Class सिक्स जो है वो आप लोगों को याद करने की दी गई थी। आप लोग याद करके आए होंगे, आप लोगों को बता दिया गया था कि इस दिन इस टाइम को टेस्ट होगा। और देखिए कि आपका जो सिलेबस है उसमें भी आपकी जो सिक्स यूनिट है वह भी आपकी Class सिक्स से ही संबंधित है, यानी यूनिट सिक्स जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग वह ज्योग्राफी के Class सिक्स इसी से संबंधित है, एक या दो टॉपिक को छोड़कर। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, छोटी Class है ऐसा समझकर आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपके बनते हैं। क्वेश्चन exam में आपके चार पांच क्वेश्चन इस यूनिट में से आएंगे ही, आप लोगों को पता है। तो आप लोग तैयारी बहुत अच्छे से करके आए हैं और जो बच्चे नहीं जुड़े हैं उन लोगों को आप इन्फॉर्म कर दो कि वो लोग भी टेस्ट जो है वह देने आए। और ये टेस्ट जो है यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री लिया जाएगा। जिन बच्चों को डाउट था कि ये टेस्ट जो है यूट्यूब पर होगा या नहीं, तो बिल्कुल फ्री होगा। सभी क्लासेस के टेस्ट जो है वो हम यहाँ पर बिल्कुल फ्री में करेंगे। तो कुछ बच्चों ने पीडीएफ ली थी तो वो पीडीएफ से याद करके आए हैं, और कुछ बच्चों ने यूट्यूब पर कंप्लीट वीडियो सर ने करवाए हैं six class, seventh, eight, nine, tenth. तो संपूर्ण सिक्स Class को आप लोगों ने याद किया होगा यूट्यूब चैनल पर। जो भी यूट्यूब चैनल पर क्वेश्चन है वही आपके पीडीएफ फॉर्मेट में है, वहां पर बिल्कुल भी चेंजमेंट नहीं है कि आप लोगों को पीडीएफ में ज्यादा दे दिया गया है या यूट्यूब पर आपको कम क्वेश्चन दिए गए हैं। तो जितना ज्यादा चैप्टर बड़ा है उतने ही ज्यादा क्वेश्चन, जितना कम है आपका चैप्टर उतने कम क्वेश्चन, यानी चैप्टर के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन जो है वह आपके लिए गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के, और सभी लोग आ गए हैं तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ेंगे, उनके ऑप्शन देखेंगे और सही आंसर लगाएंगे। कॉपी पेन लेकर बैठे हैं, हर क्वेश्चन का आंसर बड़ी ईमानदारी से, सही है तो सही और गलत है तो गलत। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी वो पांच बच्चे जिनके जितने क्वेश्चन आप लोगों ने किए उतने ही सही आंसर उन्होंने दिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, निम्न में से धरातलीय ग्रह नहीं है। निम्न में से धरातलीय ग्रह नहीं है। बृहस्पति, शुक्र, बुध और उपरोक्त सभी।
तो यहाँ पर आंसर रहेगा, यदि आपका सही है तो बहुत ही ईमानदारी से अपने आप को एक मार्क्स देना है। इसका आंसर रहेगा बृहस्पति। बृहस्पति जो है वह एक धरातलीय ग्रह नहीं है, यह कैसा है? एक गैसीय ग्रह है, बाहरी ग्रह है, ठीक है। या फिर यहाँ क्वेश्चन होता कि निम्न में से आंतरिक ग्रह नहीं है, तब भी आपका आंसर जो है वो बृहस्पति ही होता। यानी शुक्र और बुध जो है वो कैसे ग्रह हैं? ये धरातलीय ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन टू, निम्न में से किस ग्रह के उपग्रह नहीं है? अरुण, वरुण, शनि या शुक्र। तो छह या सात सेकंड से ज्यादा का टाइम जो है वो आपको यहाँ पर भी नहीं मिलेगा, जैसे आपको exam में नहीं मिलता है, ठीक है। बिल्कुल exam हॉल में बैठे हैं, इसी तरीके से क्वेश्चन के आंसर फटाफट देना है। तो आप लोगों ने लगा लिया होगा। अब इसका जो सही उत्तर है वो आप देखिए, आंसर है शुक्र, ठीक है। शुक्र जो है उसके उपग्रह नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, पृथ्वी की स्थिति सूर्य और चंद्र के मध्य हो तब निर्मित स्थिति को क्या कहा जाता है? अमावस्या, पूर्णिमा, चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण। जब सूर्य और चंद्र के बीच में पृथ्वी या सूर्य और चंद्र के मध्य पृथ्वी की स्थिति हो तो उस स्थिति को क्या कहेंगे? अब सही आंसर जो है देखिए, जिनका सही है वो अपने आप को एक नंबर देंगे। आंसर है चंद्र ग्रहण। फोर्थ क्वेश्चन है, पृथ्वी के ध्रुवीय व्यास व भूमध्यवर्तीय व्यास में कितना अंतर है? लगभग 27 किलोमीटर, लगभग सतासठ किलोमीटर, लगभग 42 किलोमीटर या बहत्तर किलोमीटर। तो याद किया होगा आपने पृथ्वी के ध्रुवीय व्यास कितना है और भूमध्यवर्ती व्यास कितना है, तो दोनों में उसे माइनस करके उसका सही आंसर जो है वो क्या रहेगा आप लोग बताइए। ऐसे ही क्वेश्चन आपके exam में पूछे जाएँगे, तो आप लोगों ने निकाल लिया होगा इसका सही आंसर। आंसर रहेगा लगभग 42 किलोमीटर, ठीक है। तो पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास आपने याद किया होगा बारह सात सौ छप्पन किलोमीटर और भूमध्यवर्तीय व्यास बारह सात सौ चौदह किलोमीटर। तो इन दोनों में से आप घटाएँगे तो इसका अंतर जो है वो 42 किलोमीटर रहेगा। नेक्स्ट है फिफ्थ क्वेश्चन, साढ़े बयासी डिग्री, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर यह कौन से राज्य से गुजरती है?
तो हमें पता है आठ राज्यों से होकर गुजरती है। यहाँ पर उन आठ राज्यों में से एक राज्य है, वो कौन सा है? आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, असम या महाराष्ट्र? तो इसका अर्थ यह हुआ कि आपको वो आठों राज्यों के नाम जो है वो याद होने चाहिए। तो आप लोगों ने लगा लिया आंसर। चलिए, कुछ बच्चे जल्दी करते हैं और कुछ को टाइम लगता है, तो दोनों को ही ध्यान में रखकर थोड़ा टाइम जो है वो मुझे देना होता है। आंसर क्या रहेगा? आंध्र प्रदेश। बाकी तमिलनाडु, असम और महाराष्ट्र, यहाँ से साढ़े बयासी डिग्री जो रेखा है वह नहीं गुजरती। क्वेश्चन सिक्स है, हमारा सौर मंडल निम्न में से किसका हिस्सा नहीं कहा जा सकता? हमारा सौर मंडल निम्न में से किसका हिस्सा नहीं कहा जा सकता? ब्रह्मांड का, मंदाकिनी का, ऐरावत पथ या अंतरिक्ष का? जिन बच्चों ने पीडीएफ ली है उनको यूट्यूब चैनल पर सर ने जो पढ़ाया है उसको भी बहुत ध्यान से सुनना चाहिए, क्योंकि सर ने बहुत ही डिटेल में उस चीज को समझाया है, जिससे क्वेश्चन जो है घुमाकर पूछ लिया जाएगा तब भी आंसर जो है वो आप लोगों को आ जाएगा। तो यदि आप यूट्यूब चैनल से नहीं, आपने बिल्कुल भी देखा है तो उनको देखिएगा, आपका एक भी क्वेश्चन जो है वो गलत ना नहीं होगा। तो यहाँ जो आंसर होगा वो क्या रहेगा? अंतरिक्ष। ठीक है, हमारा सौर मंडल किसका हिस्सा नहीं है? अंतरिक्ष का हिस्सा नहीं है। अंतरिक्ष का अर्थ ही क्या है? बिल्कुल ब्लैंक, खाली स्थान। चलिए क्वेश्चन सेवन क्या है? अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन द्वारा प्लूटो को बौने ग्रह का दर्जा किस वर्ष दिया गया? 2011, 2001, 2006 या 2008? तो सोचिए फटाफट से आंसर। अभी तो बहुत छोटी सी Class है, सिक्स Class, ठीक है, सिक्स Class की ही ज्योग्राफी आप लोग याद करके आए हो। एक भी क्वेश्चन किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। यदि फिर भी किसी का गलत होता है और उस बच्चे ने अभी भी यूट्यूब चैनल पर वीडियो नहीं देखे हैं या पीडीएफ नहीं ली है, तो देखिए आप लोग अपनी नौकरी के साथ खिलवाड़ कर रहे हो, तो इस चीज का विशेष ध्यान रखना है। तो यहाँ आंसर क्या रहेगा? 2006। जिसका सही है वो अपने आप को क्वेश्चन सेवन तक सही नंबर दें। चलिए, पृथ्वी पर दिशा निर्धारण करने के लिए तारे को देखा जा सकता है ध्रुव तारे से, सूर्य से, उपरोक्त दोनों से या इनमें से कोई नहीं।
अगर हमें पृथ्वी पर दिशा का निर्धारण करना है तो हम किसे देखकर पता लगाएँगे? ध्रुव तारा, सूर्य सूर्य जो कि ये भी तारा है, उपरोक्त तो दोनों या इनमें से कोई नहीं। किसी का भी एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबने लगा लिया होगा। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था ये तो। क्या है? तो यहाँ सही आंसर क्या रहेगा? ध्रुव तारे से भी हम पता कर सकते हैं दिशा निर्धारण और सूर्य से भी, ठीक है? ध्रुव तारा जो कि कहाँ है? उत्तर दिशा में। और सूर्य सूर्य से हम पता लगा सकते हैं कि सूर्य जो है वह पूरब से निकलता है, ठीक है? पश्चिम की तरफ़ डूबता है। तो ये दोनों ही तारे जो हैं वह पृथ्वी पर दिशा निर्धारण के लिए होते हैं। तो आपका आंसर सही होगा। चलिए नाइन क्वेश्चन देखते हैं। मकर रेखा स्थित है। छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश, तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, साढ़े छियासठ डिग्री देशांतर या साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश। चलिए तो आंसर क्या रहेगा? लास्ट में देखूँगी मैं कितने मार्क्स आप लोग लेकर आए हो। आंसर क्या है इसका? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, ठीक है? मकर रेखा कहाँ स्थित है? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश। यहीं पर कर्क रेखा पूछा होता तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश हो जाता। चलो नेक्स्ट देखो क्वेश्चन टेन, सौर मंडल में सबसे कम घूर्णन काल किस ग्रह का है? बृहस्पति, बुध, पृथ्वी या मंगल? तो इसका सही आंसर जो है वो क्या है? बहुत ही ईमानदारी से आप लोग अपने नंबर जो है वो लिख रहे हैं। आंसर क्या होगा इसका? तो इसका सही आंसर क्या होगा? बृहस्पति। नेक्स्ट है क्वेश्चन इलेवन, किस ग्रह का सूर्य परिक्रमण काल सबसे कम है? यानी सूर्य की क्या करता है? परिक्रमा सबसे कम समय में कर लेता है। वो ग्रह कौन सा है? अरुण, बुध, मंगल या पृथ्वी?
तो इसका सही आंसर जो है वो देखिए फटाफट से, आंसर है ऑप्शन बी बुध सबसे कम समय में सूर्य की परिक्रमा लगा लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अक्षांश रेखाओं के संबंध में सही कथन है। अक्षांश रेखाओं के संबंध में सही कथन है विषुवतीय रेखा के समानांतर होती है, समय निर्धारण में सहायक नहीं है, किसी की भू स्थिति निर्धारण में सहायक है, या उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। तो देखिए कभी ऐसा होता है कि उपरोक्त सभी कथन जो है वो सत्य नहीं भी होते हैं, तो आप लोग इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो हर एक ऑप्शन जो है वो पहले ध्यान से पढ़िए, उसके बाद सही आंसर दीजिए। तो यहाँ पर अक्षांश रेखाओं के संबंध में कौन सा कथन सही है, चलिए जान लेते हैं। आप लोगों ने आंसर जो है वो लगा लिया है, अब इसका सही उत्तर जो है वह क्या होगा फटाफट से देखिए। क्वेश्चन ट्वेल्व का आंसर रहेगा कि देखिए मजे की बात क्या है कि यहाँ पर उपरोक्त सभी कथन ही सत्य हैं। विषुवतीय रेखा के समानांतर होती हैं अक्षांशीय रेखाएँ, समय निर्धारण में ये सहायक नहीं होती हैं। ठीक है, मौसम और जलवायु के लिए अक्षांशीय रेखाएँ जो है वह सहायक होती हैं, समय निर्धारण के लिए देशांतर रेखाएँ जो हैं वह होती हैं। किसी की भूस्थिति निर्धारण में भी ये सहायक हैं अक्षांश रेखाएँ। तो आप लोगों ने डी ऑप्शन ही लगाया होगा। है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पृथ्वी का औसत तापमान कितना है? फटाफट से देखो, 25 सेंटीग्रेड, 15 सेंटीग्रेड, 12 सेंटीग्रेड या 10 सेंटीग्रेड। तो फटाफट से इसका आंसर बताओ कि पृथ्वी का औसत तापमान कितना है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, आप लोगों ने याद किया है, ज्यादा टाइम भी नहीं लगेगा इसमें। चलिए आंसर आ चुके हैं। सही आंसर क्या है जिसका थर्टीन क्वेश्चन जिन्होंने बी ऑप्शन 15 सेंटीग्रेड लगाया है वो सभी सही हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर्टीन, आसमान में दिखने वाले सात तारों के समूह को फ्रांस में क्या कहते हैं? सप्तऋषि मंडल, स्मॉल बियर, सॉस पैन या उपरोक्त सभी। तो आप लोगों ने लगा लिया है आंसर इसका, क्या कहते हैं? बिल्कुल सही आंसर है सॉस पैन। ठीक है, और यहाँ पर अगर ब्रिटेन लिखा होता तो आप क्या आंसर करते? हल या प्लग। ठीक है, इंग्लिश में लिखा आता प्लग और हिंदी में हल, और भारत में सप्तऋषि।
वर्ष में समय अनुसार घटित होने का सही क्रम है। पतझड़ विषुव, उत्तरी अयनांत, वसंत विषुव, दक्षिणी अयनांत। तो ये ऑप्शन देखिए चारों, इनमें से वर्ष में समय के अनुसार घटित होने का सही क्रम क्या है? सबसे पहले कौन सा समय आता है? तो यहाँ आप लोगों ने आंसर लगाया। अब देखिए इसका सही आंसर यहाँ आप लगाते सबसे पहले बसंत विषुव, ठीक है, बसंत विषुव यहाँ से सही क्रम है, उसके बाद उत्तरी अयनांत, फिर पतझड़ आता है और उसके बाद दक्षिणी अयनांत, ये सही क्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एस्ट्रॉयड बेल्ट किन ग्रहों के मध्य स्थित है? एस्ट्रॉयड बेल्ट जो है वह किन ग्रहों के मध्य स्थित है? शुक्र और बृहस्पति, शनि और बृहस्पति, बृहस्पति के चारों ओर, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर यदि एस्ट्रॉयड बेल्ट के बदले शुद्ध ग्रह की पट्टी, तो तब भी आपका आंसर क्या होता? हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा, आप लोगों ने लगा लिया है सही आंसर। अब इसका सही उत्तर जो है वह रहेगा इनमें से कोई नहीं। क्यों? यहाँ आंसर जो है वो क्या होता अगर आप लोग सही करते उसको, कि अगर हम क्रम से देखें तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ठीक है, और मंगल के बाद एस्ट्रॉयड बेल्ट आता है, फिर बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, यानी मंगल और बृहस्पति के बीच में एस्ट्रॉयड बेल्ट होता है। तो यहाँ पर वो ऑप्शन में नहीं है, इसीलिए आंसर रहेगा ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट 17 है, वलय युक्त ग्रह किसे कहा जाता है? बृहस्पति को, अरुण को, शनि को या वरुण को, जिसके वलय पड़ते हैं वह ग्रह कौन सा है?
यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपके आने वाले हैं, क्योंकि अक्षांश देशांतर, पृथ्वी की गतियां, पृथ्वी के जो वायु दाब है, जलवायु कटिबंध है, जैवमंडल है, यहाँ से प्रश्न जो है वो आपके आएगा सूर्य और चंद्र ग्रहण से भी। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा शनि। शनि शनि जो है वह है वलय युक्त ग्रह है। निम्न में से सही जोड़ा है। स्टेपी घास उत्तर अमेरिका में, प्रेरी घास दक्षिण अमेरिका में, सवाना घास कांगो बेसिन में, वेल्ड घास ब्राजील में। फटाफट से इसका आंसर दीजिए। कुछ तो आंसर जो है वो फटाफट लगा लेते हैं क्योंकि उन्होंने याद किया हुआ है। यही मैं आप लोगों को बार बार बोलती हूँ कि आप लोग इनको याद रखिए, हर एक चैप्टर जो है वो इम्पोर्टेंट है। आंसर बिल्कुल क्या रहेगा, आप लोगों ने लगाया आंसर रहेगा सवाना घास, जो कि कहाँ है? कांगो बेसिन क्षेत्र में, ठीक है, अफ्रीका में। नेक्स्ट है 19, पृथ्वी का परिक्रमण तल से कितना झुकाव है? साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री, साढ़े सत्ताईस डिग्री या साढ़े तिरसठ डिग्री। तो बिल्कुल इसका आंसर रहेगा, आंसर राइट रहेगा साढ़े छियासठ डिग्री, ठीक है। पृथ्वी का परिक्रमण तल से कितना झुकाव है? साढ़े छियासठ डिग्री। विश्व का सबसे निम्नतम स्थान किस देश की सीमा पर स्थित है? जॉर्डन, स्वीडन, मलेशिया या अफ्रीका। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहने वाला है, फटाफट से लगाओ। तो आंसर जो है वो राइट रहेगा जॉर्डन, ठीक है। विश्व का सबसे नीचा स्थान जो है वह है जॉर्डन और इजराइल सीमा पर स्थित है और वो है मृत सागर। नेक्स्ट 21 देखिए, फोएब किस ग्रह का उपग्रह है? बृहस्पति का, शनि का, मंगल का या अरुण का। तो इसमें तो बिल्कुल भी आपको तीन या चार सेकंड से ज्यादा का टाइम नहीं लगेगा। फोएब किस ग्रह का उपग्रह है?
तो यहाँ पर जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा शनि। नेक्स्ट है क्वेश्चन 22। फटाफट से देखिए कि एक डिग्री के अंतराल के अनुसार, एक डिग्री के अंतराल के अनुसार ग्लोब पर अक्षांशों की कुल संख्या है कितनी है? 180, 179, 181 या 90। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा, आप लोगों ने लगा लिया होगा, कुछ कंफ्यूज है इसमें, तो यहाँ रहेगा देखिए 181। ठीक है, 181 जो है कुल अक्षांशों की संख्या है। पृथ्वी के परिमंडलों के नाम हैं स्थलमंडल, वायुमंडल, जलमंडल या उपरोक्त सभी। पृथ्वी के परिमंडल इनके नाम कौन-कौन से हैं? तो यहाँ पर क्या ए ऑप्शन रहेगा स्थलमंडल, बी वायुमंडल रहेगा, जलमंडल या सभी रहेंगे। तो इतना ज्यादा आसान क्वेश्चन है ये, तो सभी ने लगा लिया होगा, किसी का भी गलत नहीं रहेगा, आंसर रहेगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है क्वेश्चन 24, सभी उपग्रह किसके प्रकाश से चमकते हैं? ग्रह, तारे, चंद्रमा या स्वयं के प्रकाश से। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? बिल्कुल जिसे पता है वो तो फटाफट से आंसर लगा लेते हैं कि जो उपग्रह हैं वह तारे के प्रकाश से चमकते हैं। ठीक है, ग्रह हैं, उपग्रह हैं, ये सभी किसके प्रकाश से चमकते हैं? तारे के प्रकाश से। तो यहाँ सूर्य अगर लिखा होता तब भी आप क्या लगाते? सूर्य के प्रकाश से चमकते हैं। ठीक है, और चंद्रमा जो है वह भी क्या है? एक उपग्रह है, यह भी तारे के प्रकाश से ही चमकेगा। ग्रह जो है वह भी चमकेगा। ठीक है, तो सभी तारे, सभी ग्रह, उपग्रह, ये सभी तारों के प्रकाश से चमकते हैं और तारों का तो स्वयं का प्रकाश होता है। चलो नेक्स्ट 25 देखिए, सौर मंडल की वैज्ञानिकों के अनुसार कितनी आयु बताई गई है? 560 करोड़ वर्ष, 460 करोड़ वर्ष, 560 अरब वर्ष या 460 अरब वर्ष। एज इट इज जो भी चैप्टर होते हैं उनमें से ही लाइन उठाकर आपके exam में पूछ ली जाएगी, आप लोग कंफ्यूज हो जाएँगे, इसीलिए हर एक चैप्टर का हर एक क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
तो आप लोगों ने लगा लिया होगा आंसर जो है वो क्या है, 460 करोड़ वर्ष। चंद्रमा का परिक्रमण काल है 29 दिन, 27 दिन, 28 दिन या 26 दिन। देखो एक होता है घूर्णन काल, ठीक है, सर ने आपको समझाया होगा घूर्णन काल, और एक होता है परिक्रमण काल। परिक्रमण यानी परिक्रमा, हम परिक्रमा करते हैं तो इस चीज से आप लोग कंफ्यूज ना हो। परिक्रमा यानी कि चंद्रमा जो है वो ही परिक्रमा कर रहा है, तो ये इसका जो समय है वह कितना होगा, 29 दिन, 27 दिन, 28 दिन या 26 दिन। और घूर्णन का मतलब वो अपने जगह पर घूम रहा है। तो आप लोगों ने लगा लिया है आंसर। अब इसका जो सही उत्तर है वो जान लीजिए और अपने आप को जिस तरीके से मैं कहती हूँ कि अगर आपने सही किया है क्वेश्चन नंबर 26 तो उसका आप लगाइए सही आंसर कि आपने एक नंबर ले लिया है। 27 दिन चंद्रमा का परिक्रमण काल क्या है, 27 दिन यह। और यदि यहाँ पर होता, क्या होता है यहाँ पर, घूर्णन काल, तो आप आंसर देते 29 दिन। पृथ्वी का परिक्रमण काल है 24 घंटे, 365 दिन, 365 दिन 6 घंटे या 365 दिन 4 घंटे। तो बहुत ही छोटी क्लासेस का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, आपको बिल्कुल गलत नहीं होना चाहिए, ये कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। पृथ्वी का परिक्रमण काल है, परिक्रमण वही कि सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा करना। तो बिल्कुल आप लोगों ने लगा लिया होगा, इसका तो किसी का भी गलत नहीं जाएगा। आंसर है 365 दिन 6 घंटे में पृथ्वी जो है वह अपना परिक्रमण पूरा कर लेती है, यानी कि सूर्य का चक्कर लगा लेती है। पृथ्वी की सही परिधि का आकलन किसने किया? इराटोस्थनीज ने, भास्कराचार्य ने, गैलीलियो ने या आर्यभट्ट ने? तो बिल्कुल यहाँ आंसर जो है याद किया होगा आपने, ऑप्शन ए इराटोस्थनीज ने पृथ्वी का सही परिधि का आकलन किया। कर्क व मकर रेखा के मध्य क्षेत्र किस ताप कटिबंध के नाम से जाना जाता है? शीत कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध, उपोष्ण कटिबंध या उष्ण कटिबंध।
तो आंसर क्या रहेगा? क्वेश्चन 29, क्वेश्चन नंबर लिखकर इसका आंसर दें। चलिए, जो बच्चे जल्दी कर लेते हैं उनको नेक्स्ट क्वेश्चन का वेट रहता है और जो थोड़ा टाइम लगाते हैं तो उनको भी देखना है हमें। तो आंसर बिल्कुल सही क्या रहेगा? उष्ण कटिबंध। ठीक है, क्या रहेगा? उष्ण कटिबंध। कर्क और मकर रेखा के बीच के जो ताप कटिबंध है उसको कहते हैं उष्ण कटिबंध। सामान्यतः तारे निम्न में से किसके मिश्रण से निर्मित नहीं होते हैं? हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, हीलियम, उपरोक्त सभी मिश्रण में होते हैं। जो तारे हैं वह किसके मिश्रण से निर्मित नहीं होते हैं? तो यहाँ थोड़ा सा आप लोगों को कंफ्यूजन होगा और उसकी वजह क्या है, ऑप्शन होंगे। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन जो हैं वो आपके exam में आते हैं जहाँ आप दो ऑप्शन में कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कंसेप्ट और वो क्या है। सबसे पहले आंसर जो है जिन बच्चों ने लगाया है नाइट्रोजन, तो वो लोग बिल्कुल सही हैं, क्योंकि हमें पता है कि तारे जो हैं वह हाइड्रोजन और हीलियम इनके मिश्रण से बनते हैं, ठीक है, निर्मित होते हैं। तो वहाँ नाइट्रोजन जो है उसका तो कोई रोल है ही नहीं, तो बिल्कुल पूछा है नहीं होते हैं, तो नाइट्रोजन को टिक कर दीजिए आप। डी ऑप्शन आप लोग को देखने की जरूरत ही नहीं है, उपरोक्त सभी मिश्रण में होते हैं। ठीक है, हाइड्रोजन होता है, हीलियम होता है, और डी ऑप्शन जो है वह हाइड्रोजन और हीलियम के लिए ही प्रयुक्त हुआ है, नाइट्रोजन जो है वह नहीं होता है। घास के मैदान किस तापीय कटिबंध क्षेत्र में मुख्यतः पाए जाते हैं? शीत कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध, उपोष्ण कटिबंध या उष्ण कटिबंध। तो आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल क्वेश्चन 31 का आंसर राइट क्या रहेगा? शीतोष्ण कटिबंध। ठीक है, जहाँ शीत भी होगा उष्ण भी होगा वहाँ पर घास के मैदान पनपेंगे। इस चीज को आप याद रखिएगा। आप लोगों ने बी ऑप्शन जो है वह सही लगाया है। जो लोग गलत कर रहे हैं तो प्लीज और प्लीज RBSE की बुक्स जो हैं उनको फॉलो करिए। क्वेश्चन 32, ग्लोब पर दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर, ठीक है, ग्लोब पर दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर, नीचे से ऊपर, अक्षांश वृत्तों का सही क्रम है।
यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर सही क्रम क्या होगा? यहाँ अंटार्कटिका वृत्त, मकर वृत्त, कर्क वृत्त या आर्कटिक वृत्त। तो कौन सा सबसे पहले आएगा, उसके बाद कौन सा आएगा, उसके बाद और उसके बाद, ठीक है। और देखना कहाँ से है, दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर। तो आप फटाफट से इनको क्रम से लगाइए। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, बिल्कुल जिन बच्चों ने ऑप्शन ए को चुना है कि ये जो सभी लिखे हुए हैं ये बिल्कुल कैसे लिखे हुए हैं, सही लिखे हुए हैं। जब हम दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर चलते हैं तो सबसे पहले क्या आता है, नीचे से अंटार्कटिक, अंटार्कटिक वृत्त है, उसके बाद मकर वृत्त है, उसके बाद क्या है, बीच में भूमध्य रेखा है या जिसे विषुवत वृत्त कहते हैं, उसके बाद कर्क वृत्त है और आर्कटिक वृत्त है, ठीक है। तो ये लाइन जो है आपको याद है। और यदि इसी का अपोजिट पूछ लिया जाए कि उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव की ओर सही क्रम क्या होगा, तो इसी को आप पलट देंगे, उलट देंगे कि सबसे पहले आर्कटिक वृत्त है उत्तरी ध्रुव में, उसके बाद जब हम थोड़ा नीचे आते हैं तो आपको मिलता है कर्क वृत्त, उसके बाद भूमध्य वृत्त, फिर मकर वृत्त और लास्ट में अंटार्कटिक वृत्त। 33 है, सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं भूमध्य रेखा से कर्क रेखा के बीच, भूमध्य रेखा से मकर रेखा के बीच, कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच या ध्रुवीय क्षेत्रों में। तो क्वेश्चन 33 का आंसर क्या रहेगा कि सूर्य की किरणें जो हैं वह लंबवत पड़ती हैं। देखिए हर क्वेश्चन को डिटेल में समझाने का मेरा बहुत मन करता है, लेकिन टाइम की शॉर्टेज इसके लिए भी, और कुछ बच्चे जो हैं वो केवल क्वेश्चन का आंसर देने के लिए ही वेट करते हैं, तो इसीलिए शॉर्टकट में मैं आप लोगों को फिर भी समझाती हूँ। तो सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच। क्वेश्चन 34 है, 21 जून को सूर्य की किरणें लंबवत होती हैं मकर रेखा, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा। तो अभी हमने 33 क्वेश्चन में थोड़ा सा हिंट जो है वह ले लिया था, तो अब 34 आंसर जो है वो किसी कोई बच्चा गलत नहीं करेगा कि 21 जून को सूर्य की किरणें जो है वह सीधी लंबवत होती हैं।
तो आप लोगों ने लगा लिया है आंसर, बिल्कुल किस पर रहती हैं? कर्क रेखा। निम्न में से ग्रीन हाउस गैस हैं ऑक्सीजन, ओजोन, नाइट्रोजन या कार्बन डाइऑक्साइड। इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है? तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, चलिए तो पूरी आपकी सिक्स Class की रिवीजन हो गई एक, एक तरीके से RBSE की बुक से। आप लोगों ने 35 में से 35 मार्क्स जो है वो किस किस बच्चे ने लिए हैं, सभी बच्चे कमेंट करेंगे और पाँच बच्चों के नाम, यदि उनसे ज़्यादा भी हुए तो उन सबके नाम जो है वो नेक्स्ट वीडियो में लिया जाएगा। यहाँ पर देखिए आपका कुछ भी खर्च नहीं हो रहा है, यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री test लिए जा रहे हैं, तो आप लोग इस चीज़ को पढ़िए, इंजॉय करिए। ठीक है, जितना ज़्यादा इंजॉय करेंगे उतना ही ज़्यादा चीज़ें जो है वो आपकी क्लियर होती जाएंगी। जितने ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस आप करते हैं आप exam के लिए तैयार हो जाओगे, नौकरी के लिए तैयार हो जाओगे। तो यही मेरा आप लोगों से कहना है। अब भी मैं ये कह रही हूँ कि आप लोगों को इतना ज़्यादा टाइम मिल चुका है और इससे ज़्यादा टाइम जो है वो आपको ज़िंदगी में कभी नहीं मिलेगा पढ़ने का, ठीक है, और ना ही आपको आज तक मिला होगा। तो इसका आप लोग फ़ायदा उठाइए। कोई भी बच्चा जो है इतना कोशिश करने के बाद, मेहनत करने के बाद और फिर भी वो exam क्लियर नहीं कर पाता है, तो देखिए या तो उसने गलत कोचिंग ज्वाइन की है या गलत लाइन में वह पढ़ रहा है, चीज़ें उसने गलत उठाई हैं। यहाँ पर बिल्कुल क्लियर मैंने आपको चीज़ें बता दी हैं, ठीक है। आप लोग इतना अच्छा मेहनत कर रहे हो और फिर भी आप लोग रह जाते हो तो देखिए बहुत ही दुख की बात होगी। तो इसीलिए आप लोग बहुत अच्छे से यूट्यूब चैनल पर सारा चीज़ें आप लोगों को मिल रही हैं। SST में आपको किसी भी चीज़ की प्रॉब्लम नहीं आती है क्योंकि वहाँ पर हर चीज़ अवेलेबल है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी संपूर्ण। इसके अलावा भी काफ़ी कुछ मैंने आप लोगों को यूट्यूब चैनल पर फ्री प्रोवाइड करवाया है। आप लोग उसका फ़ायदा जो है वह क्यों नहीं लेते हैं, और अब भी नहीं लेते हैं तो देखिए ऐसे लोगों का कुछ भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि इतना कुछ होने के बाद भी वो बच्चा जो है वह नौकरी नहीं ले पा रहा है, तो इसकी वजह वह खुद है। ठीक है, परिस्थितियां जो हैं उनको जिम्मेवार जो है वह नहीं ठहराना चाहिए, क्योंकि परिस्थितियां जो है वो सभी के साथ जो है कुछ ना कुछ प्रॉब्लम जो है वह रहती है। ठीक है, और जैसे ही नौकरी मिल जाती है सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती हैं, तो उसी नौकरी के लिए आप लोग वेट कर रहे हैं, उसी नौकरी का आप लोग इतने टाइम से इंतजार कर रहे हैं, तो आप मेहनत क्यों नहीं करते हैं? तो इसी तरीके से यूट्यूब चैनल पर पढ़िए, जो पीडीएफ RBSE की बुक्स की आप लोगों को सर उपलब्ध करा रहे हैं, आप उसके भी वहाँ से भी पढ़िए, ठीक है, और test दीजिए। नेक्स्ट test की अनाउंसमेंट जो है वो मैं कर दूंगी, आप लोगों को पता लग जाएगा। नेक्स्ट ज्योग्राफी का सेवन्थ Class का test होगा, आप लोग तैयारी करिए। मिलते हैं नेक्स्ट test के साथ। Thank you.